hello students आज रहाँ अमने topic बढ़ें के polynomics तो polynomials जहां होता है? poly जिसे नाम से बता है polyomials polynomials poly जानि many nomials जानि defines a channel और जैसे नर्मल लेंते से बतार बोले है तो polynomial की क्या deprivation हो चैए ? polynomial अच्छली ऐसा है algebraic expressions है जो जिसकी जो terms है उनकी जो power है उनकी पावर होनी जी एक अगर उनकी power whole number है तब तो polynomial है नहीं तो वो polynomial नहीं अब वात उठती है algebraic expressions क्या होता है algebraic expressions यानि कि जिसके अंदर variable भी हो सब्सक्राइब्र फोर सब्सक्राइब ॹोट्साइब भी उनको मिलकर जो बनता है तो किया क्या का विए जिसे इनकार चीज़ें पूराना लुची यह कई है जिसके अल्फाबैट दें हे जह छो होता है वह वेरियबल के ही नंसे सादえて है और अगर हम इन दोनों को स क्या होँ जाए थे एक अलजेबरिक एकस्प्रेशन तूनिस पहले है इसे ंड़ेशियू आपको बताया n colleague ऑपि एफ सीन which is an algebraic expression where the power of term is always a whole number गो इस कोर्ड विज्म पॉलिनोमियल के तो यह वह अब पॉलिनोमियल में ही अलग लगता है पॉलिनोमियल होते हैं ठीक है अब जैसे सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले मैंने बात कि तो फैले पहले पॉलिनॉम्यल के बात की ठाफोask Чासतेल कॉलिनॉम्यल कर ईसा इस में के country ही कुई भी कॉ 공 कोई भी वेल्यू होगी तो वो फिर हम बात करते हैं जीरो पॉलिनॉमियु अगर किसी पॉलिनॉमियल की वेल्यू जो है वो जीरो ही हो पॉलिनॉमियल जो है जैसे अग्याट जो है अगर जीरो जो इसकी मुल्टिप्लाइग के अंदर अगर जीरो नेक्स्ट जो आपने बढ़ावा है नेक्स जैसे linear polynomial अब यह linear polynomial क्या होता है इसको समझने के नहीं सबसे पहले मैं आपको बता हूंगा degree क्या होती है किसी d polynomial की highest power होती है वो उसकी degree के राती है एक्जामपल के दौर पे x cube plus 6x plus 7 लिखावा है तो इसकी highest power of the term highest power कितनी है देखिए हाइस पावर 3 है तो इसकी degree कितनी हो जाएगी 3 कोई भी algebraic expression हो ठीक है तो उसकी highest power है उसके recording हम पता लगा सकते है कि इसकी degree के राती है तो उसके according अब इसके types बता रहा हूं बागी जो main types है यह आपने normally बढ़ावा भी है लीनियर पॉलिनॉमियल यानि कि जिसकी degree क्या हो वन हो जिसकी degree वन हो वो क्या क्या गयलाता है लीनियर पॉलिनॉमियल क्या गयलाता है पॉर एक्जामपल माल लोगो यह number है 2 x plus 5 या कोई number है माइनस का 3 x plus 7 इस सारे number क्या है इनकी degree देखिए जरा ज्यान से इसकी x की power कितनी है पावर देखिए तो 1 है इसकी पी power 1 है तो जिसकी degree जो होगी है वह highest power of the term highest power इसकी कितनी है 1 इसकी पीक दितनी है 1 तो यह क्या किलाएगा इसी तरह से हम बात करते हैं यह तो linear हो गया अब हम बात करते हैं जो कि आप वह भी आपने बढ़ा हुआ है Quadratic Quadratic polynomial Quadratic polynomial कौन सौलता है ऐसा polynomial जिसकी degree क्या हो 2 जैसे 2 x square प्लस का 5 x प्लस का 7 इसमें highest power कितनी है 2 f तो यह क्या कि लाएगा इसका Quadratic polynomial के रहाएगा क्यों कि इसके highest power जो है highest power यानि कि इसकी degree क्तनी है 2 f तो है इतना हो गया इसके बाद में हम लेते हैं एक और जिसका नाम है Quadratic है तो अब हम लेते क्यूबिक क्यूबिक polynomial क्यूबिक polynomial वह polynomial होता है जिसकी degree क्या होती है 3 होती है जैसे कि इसके degree 3 होगी for example 3 x q minus 7 x square plus 5 x minus 10 तो इसकी highest power कितनी है 3 यानि degree कितनी है 3 तो यह कौन सा polynomial होगा यह होगा क्यूबिक polynomial होगा एक और polynomial होता है वह होता है by quadratic जिसमें degree कितनी हो जाएगी 4 यह आप किस लिवस में नहीं है लेकिन आपको knowledge होनी चीए अगर power degree जो है इसकी अगर 4 हो जाए for example मान लोग कोई एकसा example आजाए 2 x की power 4 plus 6 x q plus 7 x square plus 7 x plus 7 तो इसमें highest degree कितनी है 4 तो यह इसका क्या हो जाएगा by quadratic polynomial हो जाएगा तो इस तरह से हमने समझा कि polynomial होता क्या है polynomial क्या होता है polynomial का मतलब क्या है क्या है polynomial क्या होता है polynomial क्या होती है और मैंने उसके बारे में बताया क्या होती है terms जो है actually किस से मिलकर बढ़ी terms के बारे में आपको बड़ा सोब बता देता हूं terms क्या होती है terms actually जिसे constant और variable का हो जाएगा कि इनके बीच में अगर plus और minus sign जो आते हैं उन से उनको differentiate किया जाता है अलग किया जाता हूंको for example मां लोगी जैसे 2x लिखा हुआ है plus 7 लिखा है तो यह दो अलग लग term होगी इसी तरह से अगर 3xy लिखा हुआ है minus का 7x लिखा हुआ है तो plus minus से जिनको अलग लग किया जाता है तो उसकी terms केलाएं तो कितने terms होगी इसकी 2 terms होगी इस तरह सहां पता लगाते हैं तो मैंने जैसे पहले बताया आप लोगों को कि polynomial many terms होगा algebraic expression algebraic expression क्या होता है variable और constant से दिलतर बना होता है variable क्या होता है जिनकी multiply के अंदर multiply in the sense जिसकी value जो होता है alpha back जैसे x, y, z या इनकी multiply में आजाए जैसे 2x plus 3x plus 4z ऐसे value आजाए तो वो क्या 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 रहता है डिजिट्स क्या बन डिजिट्स जो होती है वो क्या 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 रहती है तो ये दोनों जब मिलते है वह आपको क्या देता है यह तो हुआ है तो ऐसा एक्सप्रेशन तो डेफिनिशन क्या बनी इसकी पॉलिनॉमियल की डेफिनिशन जो बनी क्या बनी लेकिन अधर पावर जो है एक होल नमबर ना हो तो वह पॉलिनॉमियल में काउंट नहीं होता पॉर एक्जामपल मान लो कोई रिखावा है तो यह पॉलिनॉमियल नहीं है या कोई फ्रैक्शन मा आजाए नमबर 2x उसकी पावा 3 अपॉन 2 प्लस 5 तो यह भी क्या है पॉलिनॉमियल काउंट नहीं होता है तो यह आप लोग का ओवर रोल बेसिक हो गया हमारे पॉलिनॉमियल होता जो मेंली आपको पता होना चीए ओके